हेलो, स्वागत है आपका free GK quiz channel पे। मेरा नाम है किरण भाबर। आज के इस वीडियो में हम पिछले हफ्ते के तीस करंट अफेयर्स कवर करेंगे जो सभी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। लास्ट तक पूरा देखिएगा। लास्ट में क्वेश्चन पूछा है मैंने आपसे, जिसका आंसर आपको कमेंट करना है। चलिए, पहला प्रश्न है, साल दो हज़ार तेईस के ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज से किसे सम्मानित किया गया? आंसर है यहाँ पर ऑप्शन सी वाला, नंदिनी दास। इनका नाम है नंदिनी दास, इन्हें सम्मानित किया गया। किस पुस्तक के लिए सम्मानित किया गया है? याद रखिएगा, कोर्टिंग इंडिया के लिए। नेक्स्ट है, किस देश ने हाल ही में भारतीय को बिना वीज़ा यात्रा करने की सुविधा दी है? यहाँ पर वीज़ा की आवश्यकता नहीं है, वहाँ पर घूम फिर कर आप आ सकते हैं, ठीक है, घूम फिर कर। यह है थाईलैंड जगह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का पहला ए आई सेफ्टी समिट किस देश में आयोजित किया जा रहा है? इसका आयोजन हो रहा है ब्रिटेन में। नेक्स्ट है, एशिया शूटिंग चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस में पुरुषों की पचास metre rifle three P event में किसने स्वर्ण पदक जीता? किसने जीता है? इनका नाम है ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर। बहुत जगह इनका नाम यहाँ पर ऐश्वर्या भी लिखा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीफा पुरुष विश्व कप दो हज़ार यहाँ पर देखिए दो हज़ार चौंतीस की हम बात कर रहे हैं, इसकी मेज़बानी कौन सा देश करेगा आपसे यह पूछा है। दो हज़ार चौंतीस की मेज़बानी, इसकी मेज़बानी करेगा सऊदी अरब। पहले से ये चीज़ें डिसाइड कर दी कर ली जाती हैं कि कब कौन सा देश किसकी मेज़बानी करेगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्ष दो हज़ार तेईस के प्रतिष्ठित बिलन डी और अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? बैलन डी और अवार्ड से सम्मानित किया है। इनका नाम है, अर्जेंटीना से हैं खिलाड़ी, इनका नाम है लियोनेल मेसी। ज़्यादातर इन्हें मेसी मेसी के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है, गुजरात की पहली हेरिटेज ट्रेन को किसने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया? किसने? नरेंद्र मोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। गोवा के गोवा के सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में महिलाओं की बीस किलोमीटर रेस वॉक में किसने नया रिकॉर्ड बनाया है? बीस किलोमीटर रेस की वॉक में इनका नाम है प्रियंका गोस्वामी, इन्होंने रिकॉर्ड बनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एकता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? बताइए। यह मनाया जाता है, आंसर क्या होगा यहाँ पर? ऑप्शन सी सही है, इकतीस अक्टूबर को। इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है। आगे बढ़ेंगे। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने किसे अपना नया एम्बेसडर नियुक्त किया है? किसे नियुक्त किया है? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, महेंद्र सिंह धोनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथे एशियाई पैरा खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? कुल कितने जीते हैं? एक सौ ग्यारह जीते हैं। लेकिन आपको कमेंट करना है कि चौथे एशियाई पैरा खेलों में भारत ने कितने गोल्ड, कितने ब्रॉन्ज और कितने सिल्वर और ब्रॉन्ज जीते हैं, ठीक है। गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज कितने जीते हैं यह आपको कमेंट करके बताना है। टोटल एक सौ ग्यारह हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया मोबाइल कांग्रेस के सातवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? इसका आयोजन हो रहा है नई दिल्ली में, इंडिया मोबाइल कांग्रेस के सातवें संस्करण का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना कमांडरों के दो दिवसीय सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? राजनाथ सिंह ने उद्घाटन किया। अगला सवाल, राजनेता ली केकियांग का निधन हो गया हाल ही में, वे किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री रहे हैं? नाम याद रखिएगा, ली केकियांग। नाम से वैसे समझ में आ गया होगा आपको कि ये चीन देश के पूर्व प्रधानमंत्री रहे थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मलेशिया के अगले किंग के रूप में किसे चुना गया है? कौन है? इनका नाम है सुल्तान इब्राहिम सुल्तान इस्कंदर। इन्हें मलेशिया के अगले किंग के रूप में चुना गया। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय स्तर का सरस आजीविका मेला दो हज़ार तेईस का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? राष्ट्रीय स्तर का सरस आजीविका मेला, देखिए इसका आयोजन हो रहा है गुरुग्राम में। कहाँ पर? गुरुग्राम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय महिला क्रिकेट टीम का नया मुख्य कोच किसे बनाया गया? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इनका नाम क्या है? अमोल मुजुमदार। नाम याद रखिएगा, अमोल मुजुमदार हैं भारतीय महिला क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच। बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवाती तूफान हामून को किस देश द्वारा नाम दिया गया? इसे नाम दिया है ईरान ने। बंगाल की खाड़ी में उठा है चक्रवाती तूफान हामून नाम रखा गया। नेक्स्ट है, भारत के पहले नैनो डी ए पी प्लांट का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? डी ए पी प्लांट का उद्घाटन, तो देखिए आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, गुजरात में। गुजरात में भारत के पहले नैनो डी ए पी प्लांट का उद्घाटन। भारत निर्वाचन आयोग ने किसे अपना नेशनल आइकॉन नियुक्त किया है? किसे किया है? राजकुमार राव को। राजकुमार राव को नियुक्त किया है। अगला सवाल है, Tata power renewable energy limited के नए सी ई ओ और एम डी के रूप में किसे चुना गया? आंसर ऑप्शन बी वाला, दीपेश नंदा को। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रीलंका के त्रिकोमाली में भारतीय स्टेट बैंक की शाखा का उद्घाटन किसने किया? इनका नाम क्या है? निर्मला सीतारमण। ये है वित्तीय मंत्री अपने देश की। नेक्स्ट है, भारत के किस स्टेडियम में महान क्रिकेट खिलाड़ी हैं सचिन तेंदुलकर, इनकी प्रतिमा का अनावरण किया गया? कहाँ पर? वानखेड़े स्टेडियम में। भारत के किस स्टेडियम में? वानखेड़े स्टेडियम में महान क्रिकेट खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण। नेक्स्ट है, इंडिया इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के इंटरनेशनल जूरी पैनल की अध्यक्षता कौन करेंगे? कौन करेंगे? शेखर कपूर करेंगे। इंडिया इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के इंटरनेशनल जूरी पैनल की अध्यक्षता। नेक्स्ट है, इंग्लैंड के किस क्रिकेटर ने विश्व कप दो हज़ार तेईस के बाद इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? डेविड विली ने।
नेक्स्ट है, क्रिकेट से जुड़े बैजबॉल शब्द को हाल ही में किस डिक्शनरी से जोड़ा गया है? इसे जोड़ा गया है कॉलिन्स से। नेक्स्ट है, अगरतला अखोरा रेल प्रोजेक्ट भारत और किस देश से संबंधित है? इसका संबंध है भारत और बांग्लादेश से। Agartala Akhaura rail project. Next question, भारतीय अर्थशास्त्र और समुद्र विज्ञान संघ के चौथे वार्षिक सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? कहाँ किया गया? श्रीनगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्यूटी वर्ल्ड मिडिल ईस्ट दो हज़ार तेईस की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? कौन सा शहर करेगा? दुबई शहर करेगा ब्यूटी वर्ल्ड मिडिल ईस्ट दो हज़ार तेईस की मेजबानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने हाल ही में किस देश को अपनी ग्रे लिस्ट से हटाया? किसे हटाया? अल्बानिया को। आगे बढ़ेंगे। कैबिनेट केंद्रीय कैबिनेट ने जमरानी बांध परियोजना को मंजूरी दे दी। यह किस राज्य से संबंधित है? जमरानी बांध परियोजना का संबंध है उत्तराखंड से। चलिए आज की वीडियो में इतना ही। लास्ट में क्वेश्चन पूछा है मैंने आपसे, जिसका आंसर आपको कमेंट करना है, है ना। देखिए वैसे एक क्वेश्चन पहले पूछ लिया मैंने आपसे कि चौथे एशियाई पैरा खेलों में भारत ने कुल कितने गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं? टोटल तो अभी बता दिया मैंने आपको एक सौ ग्यारह, लेकिन गोल्ड कितने हैं उसमें से, सिल्वर कितने हैं और ब्रॉन्ज कितने हैं आपको बताना है। और अगला सवाल है, केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान किस राज्य में एक सौ चौबीस पी एम श्री स्कूलों का शुभारंभ किया? इन्होंने किस राज्य में शुभारंभ किया एक सौ चौबीस पी एम श्री स्कूलों का शुभारंभ? चलिए आज के वीडियो में इतना ही। I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन आइकन पे ऑल प्रेस जरूर कर देना। जब भी हम एक न्यू वीडियो अपलोड करेंगे तो एक नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank.